हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़े हमारे worksheet नंबर 71 Hindi की सवैया रसखान की पुनरावृत्ति कर रहे हैं। हमारा जो चैप्टर है रसखान द्वारा, और इन्होंने क्या बता रखा है इसमें गोपियों का श्री कृष्ण के लिए जो प्रेम व्यक्त है वो ही बता रखा है कि कृष्ण जी से गोपियाँ कितना प्रेम करती है। तो हमारा देखिए, मोर पंखा सिर पर ऊपर राखियो, गुंज की माला गरे पहिरियो, ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी बन गोधन ग्वारिन संग फिरोंगी, भावते वो ही मेरो रसखानी सो तेरो कहे सब स्वांग करूँगी, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरा ना धरूँगी। तो देखिए अब इसकी व्याख्या करते बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा आपको लगेगा। प्रस्तुत पंक्तियों में रसखान जी ने कृष्ण से अपार प्रेम करने वाली गोपियों के बारे में बताया, जो एक दूसरे से बात करते हुए कह रही है कि वो कान्हा द्वारा उपयोग किए जाने वाले जितने भी वस्तुएँ हैं वो रूप जो कान्हा धारण करते हैं वो उन्हें धारण कर लेगी, मगर वो कृष्ण की मुरली को नहीं धारण करेगी। यहाँ गोपियाँ कह रही कि अपने कृष्ण पर श्री कृष्ण जी का मोरपंख से बना हुआ मुकुट रख लेंगी, अपने गले में कुंज की माला पहन लेगी, जो कृष्ण जी ने सुंदर सुंदर फूलों की माला पहनी है, उनके समान वो पीले वस्त्र यानी कि पीले कपड़े पहन लेगी और साथ में लाठी लेकर वन में ग्वालों के संग गाय भी चराएगी। तो गोपी कह रही है कि श्री कृष्ण जी हमारे मन को इतने भाते हैं कि मैं तुम्हारे कहने पर यह सब कर लूँगी, जैसे कृष्ण करते हैं वैसे मैं सब कर लूँगी, मगर मुझे कृष्ण की होठों पर रखी हुई मुरली अपने होठों पर लगाने से मत बोलना, क्योंकि इसी मुरली की वजह से तो कृष्ण हमसे दूर है। गोपियों को लगता है कि श्री कृष्ण मुरली से इतना प्रेम करते हैं कि वो हमेशा उनके होठों से लगाए रखते हैं, इसलिए वो मुरली को अपनी सौतन या सोच समझती है। ठीक है, यानी उनकी क्या ये सौत है। सौत का मतलब क्या होता है कि जैसे कोई वाइफ है, एक हस्बैंड है, उसकी वाइफ है और उसने क्या कर लिया, दूसरी शादी कर ली है, ठीक है, तो उसे हम सौत कहते हैं। ये हस्बैंड है, उसकी एक वाइफ है और उसने दूसरी शादी कर ली है, तो इसने एक सौत लेकर आ गया है, सौतन उसे कहते हैं। तो कृष्ण जी जितने भी गोपियाँ, उन्हें क्या लगता है जो कृष्ण जी मुरली इतनी प्यारी उन्हें लगती है कि वो उन्होंने हमारी सौत बना रखा है। क्वेश्चन आंसर करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि प्रस्तुत पद्यांश में गोपी क्या क्या धारण करने को तैयार है। कृष्ण जी जो पहनते हैं तो कृष्ण की तरह मोरपंख, गले में कुंज की माला, पीले वस्त्र, हाथों में लाठी धारण करने को गोपियां सारी तैयार है। दूसरा क्वेश्चन कहता है गोपी मुरली को अपने होठों पे क्यों नहीं रखना चाहती है, आखिर मुरली से इतनी नफरत क्यों है उन्हें? तो इसका कारण है आपका, देखिए मुरली के कारण ही श्री कृष्ण गोपी से दूर है। वो श्री कृष्ण मुरली बजाने में ऐसे खोते हैं कि गोपियों की तरफ देखते तक नहीं है, इसलिए गोपियां क्या करती है, मुरली से नफरत करती है। तीसरा है, जिस पंक्ति में कवि रसखान जी का नाम आया उस पंक्ति को आप लिखिए। तो देखिए पंक्ति कौन सी है, भाव तो वही मेरो रसखानी सो तेरो कहे सब स्वांग करूँगी। ठीक है, तो ये आपकी रसखान जी का जिसमें नाम आया उसका मैंने नाम लिखा है, आपको यहाँ से भी आप देख सकते हैं। देखिए थर्ड वाली आपको।
लास्ट है आपका, इस सवैया को पढ़कर आपके निम्नलिखित शब्दों का अर्थ समझ पाए हैं, आप उनके अर्थों को लिखिए, ठीक है। तो आपको अर्थ लिखने हैं बहुत सारे हैं इस बारी, तो हम देखिए, मोर पंखा पगरेहू पहिरेहू, तो मोर पंखा मोर पंख को कहते हैं, पहिरेगु पहनू को कहेंगे, भाव तो भाता है अधरा होठ, गूंज वैजंती को गोधन गोवर्धन पर्वत को कहा गया है, स्वांग बहु रूप धारण करने वाला लकुटी लाठी को कहा गया है। फिर है राखियो मतलब रहू रखूंगी, पीतम्बर मतलब कि पीले वस्त्र, वो ही मतलब वही, धरूंगी मतलब धारण कर लूंगी, गरे मतलब गले, ग्वारिनी मतलब ग्वालिनी, और मुरलीधर मतलब कि श्री कृष्ण जी को मुरलीधर कहा जाता है, और मुरली यानी कि बांसुरी। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे वीडियो कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.